नमस्कार दोस्तों, बात करेंगे सीबीडी स्टोन्स यानी कोलिडोकोलिथियासिस के बारे में। इसके क्या कारण हैं, इसके Symptoms क्या हैं, इसमें क्या टेस्ट करवाए जाते हैं और इसको हमें मैनेज कैसे करते हैं। कोलिडोकोलिथियासिस यानी सीबीडी स्टोन्स का मतलब है कि सीबीडी के अंदर स्टोन होना। सीबीडी बेसिकली लिवर का जो जूस है वो दो डक्ट्स के थ्रू आंत में आता है, left and right hepatic duct, जो मिलकर मेन हिपैटिक डक्ट बनाते हैं यानी कॉमन हिपैटिक डक्ट। और उसके बाद जब उसमें सिस्टिक डक्ट जो कि गॉल ब्लैडर से आ रही है वो मिलती है तो उसके बाद के हिस्से को हम कॉमन बाइल डक्ट कहते हैं। कॉमन बाइल डक्ट में अगर स्टोन हो तो उसे CBD Stone या कोलिडोकोलिथियासिस के नाम से जानते हैं। इसके कारण क्या है? मोस्ट कॉमनली जो स्टोन गॉल ब्लैडर में बना है वो स्लिप होकर सीबीडी में आ जाता है और इसके कारण ही ये स्टोन्स यूजुअली सीबीडी में देखे जाते हैं। इसके अलावा अगर कोई ऐसी कंडीशन है जिसमें स्टोन्स बहुत ज़्यादा बन सकते हैं या सीबीडी के आगे कोई स्ट्रक्चर है या ट्यूमर है जिससे कि बाइल का फ्लो ऑब्स्ट्रक्ट हो रहा है, तो उस कंडीशन में भी सीबीडी में स्टोन बन सकते हैं। जो ये बाइल के डक्ट्स हैं इनमें अगर कोई फुलावट हो जिसे हम कोलिडोकल सील के नाम से जानते हैं, उन कंडीशन में भी ये स्टोन्स देखे जा सकते हैं। इनके Symptoms क्या हैं? अगर बाइल डक्ट में स्टोन होगा तो उसके ऑब्स्ट्रक्शन के कारण पेशेंट को राइट अपर एब्डोमेन में पेन हो सकता है, उसके ऑब्स्ट्रक्शन के कारण जॉन्डिस हो सकता है, इसमें इन्फेक्शन हो जाए तो फीवर हो सकता है, और ये स्टोन अगर नीचे पेंक्रियाटिक डक्ट को टच करता है तो पेंक्रियाटाइटिस भी हो सकता है, जिसकी पेन बहुत सेवेयर हो सकती है, पीठ में जा सकती है और ये जानलेवा भी हो सकता है। इसमें हम क्या टेस्ट करवाते हैं? जब आप डॉक्टर के पास जाएंगे तो क्लिनिकली एग्जामिन कर कर वो कुछ आइडिया लगा पाएंगे कि शायद आपको सीबीडी में स्टोन है। उसके बाद कुछ ब्लड टेस्ट करवाए जाते हैं जिनमें पता चलता है कि लिवर के जो टेस्ट हैं वो कुछ ऊपर नीचे हो गए हैं, पेशेंट को जॉन्डिस हो सकता है, ओटीपीटी जो एंजाइम्स हैं वो हल्के से एलिवेटेड हो सकते हैं, एल्कलाइन फॉस्फेटेज बहुत बढ़ सकता है और इससे भी आइडिया लगता है कि शायद पेशेंट को सीबीडी में स्टोन है। इसके बाद इमेजिंग स्टडीज़ हैं जैसे कि अल्ट्रासाउंड, जिसमें बहुत सारे पेशेंट्स को स्टोन पता चल जाता है, लेकिन कुछ केसेस में ये क्लियरली नहीं दिखता because ultrasound में उतना ज़्यादा क्लियरली देखना पॉसिबल नहीं है जितना कि एमआरआई में है। तो उन पेशेंट्स में एमआरआई एडवाइस किया जाता है। खास तौर पर एक ऐसा एमआरआई जिसे हम एमआरसीपी के नाम से जानते हैं, जो कि सीबीडी और पेंक्रियाटिक डक्ट को बहुत ही क्लियरली दिखाता है और पता चल जाता है कि इसमें कोई स्टोन है या नहीं या कोई और कारण है ये जॉन्डिस होने का। तो सीबीडी स्टोन्स को मैनेज कैसे करते हैं? ज़्यादातर केसेस में ईआरसीपी किया जाता है, यानी कि एंडोस्कोपिक रेट्रोग्रेड कोलेंजियोपैंक्रियाटोग्राफी, जिसमें कि एक एंडोस्कोप मुंह से डाला जाता है जो कि बहुत लंबा सा स्कोप है, और उसे स्टमक के थ्रू छोटी आंत के पहले हिस्से में ले जाकर जहाँ पर सीबीडी ओपन हो रही है वहाँ से एक स्टेंट को सीबीडी के अंदर डालते हैं और किसी बास्केट या एक बलून की मदद से ये स्टोन्स को वहीं से निकाल लिया जाता है। ईआरसीपी का एडवांटेज है कि इसमें कोई भी कट नहीं लगता, मुंह के थ्रू ही हम स्टोन को निकाल सकते हैं, सीबीडी के ऊपर भी कोई कट नहीं लगता, इसलिए सीबीडी का बाद में सिकड़ना इस चीज़ का जो कॉम्प्लिकेशन है उससे भी पेशेंट बच सकता है। डिसएडवांटेज ये है कि अगर बहुत सारे स्टोन्स हों तो शायद सभी स्टोन ईआरसीपी से ना निकलें, या अगर स्टोन बहुत बड़ा हो तब भी उसे नीचे से निकालने में मुश्किल आ सकती है। दूसरा तरीका है लेप्रोस्कोपिक सीबीडी एक्सप्लोरेशन, यानी कि दूरबीन से ही जिस तरह से पित्ते का ऑपरेशन किया जाता है उन्हीं छोटे छोटे होल से हम सीबीडी के ऊपर एक छोटा सा कट लगाकर इन स्टोन्स को निकाल सकते हैं और उस एरिया में फिर से स्टिचेस लगाकर उसे बंद कर सकते हैं। दूसरा जो ऑपरेशन कई बार करना पड़ता है उसमें अगर सीबीडी का साइज़ बहुत बड़ा है या बार बार स्टोन्स बन रहे हैं या CBD के नीचे कोई स्ट्रक्चर है या ट्यूमर है तो हम उसे बाईपास कर सकते हैं। जो CBD का ऊपरी हिस्सा है या सिस्टिक डक्ट के इवन ऊपर का जो पाइप है उसे डायरेक्टली हम छोटी आंत के साथ जोड़ सकते हैं ताकि बाइल सीधा छोटी आंत में जाता रहे, वो बाईपास हो जाए नीचे का हिस्सा और बार बार स्टोन्स ना बने। आप CBD Stone से कैसे बच सकते हैं? पहले इसका कोई ठोस तरीका नहीं है, लेकिन अगर आपके पित्ते में स्टोन्स हैं और आपको परेशान कर रहे हैं तो जल्दी से जल्दी उसका ऑपरेशन करवाइए, इससे पहले कि ये स्टोन स्लिप होकर CBD में चला जाए और एक सिंपल सा ऑपरेशन एक डिफिकल्ट प्रोसीजर में कन्वर्ट हो जाए। सो आप या आपके अराउंड कोई ऐसी कंडीशन से पीड़ित है तो वी होप कि ये वीडियो देखकर आपको एक अच्छा आइडिया लगा होगा और एक अच्छा डिसीजन लेकर इससे निजात पा पाए। If you like our videos, kindly like, share and subscribe, and we hope we made a difference in your life today. Thank you.